Hello students, welcome to Step Up Academy. मैं anjali kushwaha और मैं हूं आपके बायोलॉजी ट्यूटर। आज हम स्टार्ट करेंगे क्लास 11 का चैप्टर नंबर 10, जिसका नाम है cell cycle and cell division, और जिसमें पहले से हम पढ़ चुके हैं एवरीथिंग अबाउट माइटोसिस। और इसी चैप्टर में आज हम एक दूसरे टाइप का cell division पढ़ना स्टार्ट करने वाले हैं जिसका नाम होगा meiosis. क्या नाम होगा जिसका? Meiosis. तो दो टाइप से, दो तरीके से सेल डिवाइड हो सकती है, या तो उसमें माइटोसिस होगा या तो उसमें meiosis होगा, और फिर कुछ भी और ऐसा नहीं है जो कुछ हो जाए। अगर सेल को डिवाइड करना है तो there are only two divisions, meiosis and mitosis. Mitosis हमने पढ़ा is it is a equational division, everything about mitosis हमने पढ़ के ख़त्म की। हमने देखा इट्स अ फोटोकॉपी डिवीजन, कोई भी प्लॉइडी चेंज नहीं होती। अगर diploid सेल, uh, डिवाइड हुई तो वापस से जो नई सेल बनेगी it will be a diploid cell. ये सारी बातें हमने पढ़ के फिनिश की। अब आज बारी है पढ़ने की meiosis. तो meiosis 1 लिखा हुआ है यहाँ पे, इसका ये मतलब है जो ये meiosis डिवीजन होता है ये दो पार्ट्स में होता है। पहले होता है meiosis 1 और फिर होता है meiosis 2। Meiosis 2, meiosis 1 और meiosis 2 के पहले पूरा आई फेज रहा होगा। आई फेज बोले तो क्या क्या होता है, जी वन फेज होगा, उसमें एस फेज रहा होगा, जी टू फेज रहा होगा। अब जो एम फेज स्टार्ट हुआ है, now this M phase this time it is meiosis. अगर कोई पहली बार डायरेक्टली meiosis की वीडियो देखने के लिए आया है तो मैं उसको ये सजेस्ट करूंगी, अगर आपको ऐसा नहीं है समझ नहीं आएगा, समझ ये भी आएगा, लेकिन अगर आप अच्छे से समझना चाहते हैं, फॉर योर बेटर अंडरस्टैंडिंग, अपने कंसेप्ट को अच्छे से आप बिल्टअप करना चाहते हैं, तो आप पहले आई फेज वाला वीडियो ज़रूर देख के आइए। आप इंटरफेज अच्छे से समझ के आइए कि क्या होता है, क्योंकि किसी भी cell division में, सेल साइकिल में पहले दो फेजेस होते हैं, जिसमें से फर्स्ट फेज कौन सा होता है, आई फेज, देन कौन सा स्टार्ट होता है, एम फेज। आई फेज को फर्दर कितने फेजेस में डिवाइड किया है, 3 phases, that is G one phase, S phase and G two phase. तो आपने ये देखा था कि जो आई फेज होता है सेल का, वो रेस्टिंग फेज होता है, सेल उसमें खुद को प्रिपेयर करती है फॉर डिवाइडिंग। जो एक्चुअल डिवीजन वाला फेज होता है that is the M phase. तो एम फेज में माइटोसिस आपने पढ़ा। Now it's time to study about meiosis. So what is meiosis? It is the division of diploid germ cell that reduces the chromosome num-, chromosome number by half, forming haploid daughter cell. यहाँ पे दो वर्ड्स का यूज हुआ है, डिप्लॉइड एंड हैप्लॉइड। तो मैं पहले तो आपको यही समझा देती हूँ कि हैप्लॉइड और डिप्लॉइड क्या होता है। जैसा कि मैंने पहले भी आपको बताया है, हमारी सेल के अंदर कितने क्रोमोसोम हैं। अगर मैं अपनी सेल को ड्रॉ करूं तो हमारी सेल के न्यूक्लियस के अंदर 46 क्रोमोसोम हैं। या तो आप ऐसे बोलो, और या तो इसको बोला जाता है कि हमारी सेल के अंदर 23 पेयर्स ऑफ क्रोमोसोम हैं।
अब ये 23 पेयर्स से आप क्या समझते हैं? Suppose this is chromosome number 1, so there will be another chromosome number 1, and if this is chromosome number 2, there will be another chromosome which will be number 2. If this is 3, there will be another chromosome which will be 3. So each of the chromosome is in pair. None of the chromosome lie single as a single chromosome in our cell. They occur in pair. तो हमारी सेल में अगर आप देख पा रहे हो तो 1 2 3 4 dot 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 23 chromosome का एक सेट हो गया, एक सेट, एंड अगेन 1 का कॉपी 1, 2 का 2, 3 का 3, 4 का 4, सिमिलर कॉपी 23 का एक अनदर सेट हो गया। तो how many sets of chromosome do our cells have? We have 2 sets of chromosome, 1 and 2. How many sets of chromosome? 2 sets of chromosome. That is why we are diploid. We are diploid organism. अगर हमारी सेल में, मैं इसमें से ये इरेज कर दूं और मैं आपको बोलूं कि हमारी सेल में सिर्फ और सिर्फ 23 क्रोमोसोम है, मीन्स सिर्फ ओनली एक सेट क्रोमोसोम है। कितना सेट है? Only a set of chromosome, सिर्फ वन सेट है, दूसरा सेट नहीं है, पेयर्स है ही नहीं, सिर्फ सिंगल प्रेजेंट है क्रोमोसोम। तो this will be known as haploid, this is known as haploid. तो हैप्लॉइड और डिप्लॉइड आप प्लॉइडी किस लेवल पे डिसाइड करते हो, कैसे डिसाइड करते हो? ट्रिप्लॉइड किसी को कैसे बोलोगे? प्लॉइडी डिसाइड की जाती है on the basis of number of sets of chromosome. अगर क्रोमोसोम के सेट का नंबर 1 है तो दैट इज हैप्लॉइड, अगर 2 है तो इट इज डिप्लॉइड, 3 है तो ट्रिप्लॉइड, 4 है तो टेट्राप्लॉइड। समझ गए? ट्रिप्लॉइड जैसा तो फिर भी कुछ होता है, हम पढ़ेंगे एंडोस्पर्म में, हमने शायद पढ़ा भी है, लेकिन आपने टेट्राप्लॉइड जैसा मैंने तो अभी तक पर्सनली कुछ भी नहीं सुना। अगर आपको पता है, आपने कुछ सुना है टेट्राप्लॉइड जैसा कुछ भी, तो आप मुझे बिल्कुल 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 आपने आंसर्स कमेंट सेक्शन में मेंशन करके बताइए, बिकॉज मुझे टेट्राप्लॉइड जैसा कुछ भी नहीं पता। ओके, चलिए, तो हमने क्या सीखा? हमने प्लॉइडी सीखा। अब इंपॉर्टेंट ये है कि होता क्या है meiosis. तो meiosis होता है रिडक्शनल डिवीजन। कौन सा डिवीजन होता है meiosis? Meiosis is reductional division. अब इसको रिडक्शनल डिवीजन क्यों बोल रहे हैं? इसको रिडक्शनल डिवीजन इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि अगर कोई डिप्लॉइड सेल है, यहाँ पे अगर 46 क्रोमोसोम है तो ये सेल कैसी है? दिस इज डिप्लॉइड सेल। और ये डिप्लॉइड सेल अगर meiosis करती है, इस डिप्लॉइड सेल में अगर meiosis होता है तो क्या होगा आफ्टर meiosis? अगर इस डिप्लॉइड सेल में meiosis होता है तो अब इस meiosis के बाद यहाँ पे जो न्यू सेल बनेगी उसमें सिर्फ और सिर्फ 23 क्रोमोसोम होंगे। यहाँ पे टोटल फोर न्यू सेल्स बनेंगी, फोर न्यू सेल्स, और उन सभी में ट्वेंटी थ्री क्रोमोसोम होंगे। कितने क्रोमोसोम होंगे? ट्वेंटी थ्री क्रोमोसोम। आपको कुछ भी नहीं समझ आया होगा, या तो अभी आप ये भूल जाओ कि फोर सेल कैसे बनेंगे। आप सिर्फ इतना याद रखो कि after meiosis one, after meiosis one लिख रही हूँ मैं यहाँ पे, आफ्टर meiosis वन यहाँ पर दो न्यू सेल फॉर्म होंगी, दो नई सेल बनेंगी और दोनों में ट्वेंटी थ्री, ट्वेंटी थ्री क्रोमोसोम होंगे, ना कि फोर्टी सिक्स। मतलब आपको यहाँ से ये समझ में आना चाहिए जो meiosis डिवीजन होता है वो प्लॉइडी को हाफ कर देता है। अगर हमने यहाँ डिप्लॉइड सेल ली मतलब कि टू एन, तो लेकिन जो हमारी नई सेल्स हैं ये दोनों ही हैं हैप्लॉइड। ये दोनों ही सेल्स कैसी बनी? नई सेल्स हैप्लॉइड, मतलब इनकी प्लॉइडी है एन। तो आप ये देख पा रहे हो कि meiosis reduces the number of chromosomes, chromosomes just by half. वहीं अगर हम माइटोसिस की बात करें तो it was, uh, it was an equational division जिसमें क्रोमोसोम के नंबर में बिल्कुल भी कोई भी चेंज नहीं आ रहा था। Same as it is cell बन रही थी, फोटोकॉपी डिवीजन आप उसे बोल रहे थे। लेकिन अगर आप meiosis की बात करते हो तो यहाँ पे क्रोमोसोम का नंबर एग्जैक्टली हाफ हो जाता है। एक बार फिर से रीड करिए क्या लिखा है, it is a division of diploid germ cell. हमेशा meiosis किस में होता है? Meiosis हमेशा होता है जर्म सेल में, और हमने माइटोसिस में पढ़ा था mitosis occur in somatic cells. तो meiosis किस में होता है? जर्म सेल्स में होता है। Germ cell is a diploid structure. Suppose this is a germ cell. Germ cell आप किसे बोलते हो बताइए? जर्म सेल्स क्या होती है? The cells which are responsible for producing gametes. हमारी बॉडी में जो गैमेट का प्रोडक्शन होता है ना, मेल गैमेट फीमेल गैमेट, वो बनाती हैं ये जर्म सेल्स। तो जर्म सेल्स खुद कैसी हैं? डिप्लॉइड। लेकिन उनमें जब meiosis होगा तो वो गैमेट जो बनाएँगी, गैमेट होंगे हैप्लॉइड। बिकॉज meiosis कैसा डिवीजन होता है? It is the division that reduces the chromosome number by half, forming haploid daughter cell. तो जो meiosis वन की रिजल्टेंट सेल्स होती हैं that are haploid. It occurs during gametogenesis. कब होता है meiosis? जब गैमीटोजेनेसिस होता है, मतलब कि जब गैमेट्स फॉर्म होते हैं, जब फॉर्मेशन ऑफ गैमेट्स होता है तब meiosis डिवीजन होता है। It leads to haploid phase in the life cycle of sexually reproducing organism. और ये क्या कर रहा है? It leads to the haploid phase in the, कोई भी सेक्सुअली रिप्रोड्यूसिंग ऑर्गेनिज्म, जैसे हम हैं, हमें लगता है कि हम डिप्लॉइड है, हमको हैप्लॉइड फेज की क्या ही नीड है। तो अभी मैं आपको समझाऊँगी कि सिग्निफिकेंस ऑफ माइटोसिस क्या है, meiosis, sorry, significance of meiosis बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। समझाऊँगी क्या, समझ ही लेते हैं इसको, इसको मैं क्लियर करती हूँ और आप समझिए। सपोज ये आपकी जर्म सेल है, यहाँ मैंने ये सेल बनाई, this is a germ cell.
और जर्म सेल है तो इसके अंदर कितने क्रोमोसोम रहे होंगे? इसके अंदर रहे होंगे 46 क्रोमोसोम और इन 23 पेयर। अब अगर ये सेल जो है ये क्या करेगी, ये करती अगर माइटोसिस, सपोज सपोज ये माइटोसिस करती तो यहाँ पे क्या प्रोड्यूस होता है, यहाँ पे प्रोड्यूस होते हैं गैमेट, दो गैमेट प्रोड्यूस होते हैं, गैमेट प्रोड्यूस होते हैं। और हर गैमेट में क्या होता है, इसमें भी 46 क्रोमोसोम होते हैं, इसमें भी 46 क्रोमोसोम होते हैं, होते कि नहीं होते अगर माइटोसिस होता, because mitosis is a equational division. अब ये था सपोज एक, एक पर्सन का, ये कोई मेल है, ये उसके गैमेट्स हैं, किसके, किसी मेल के गैमेट हैं। सिमिलर यहाँ पे फीमेल गैमेट्स भी होते, फीमेल गैमेट्स भी होते, उसमें भी 46 46 क्रोमोसोम होते। सुन रहे हैं आप ध्यान से? अभी मैंने किसी भी पर्सन है, सपोज कोई मेल है ये और ये कोई फीमेल है, मैंने कोई फीमेल से प्रोड्यूस करवाए, उसके गैमेट्स प्रोड्यूस हुए, लेकिन by mitosis not by meiosis. Suppose मैंने माइटोसिस से प्रोडक्शन कराया तो यहाँ पे जो गैमेट बने वो कैसे रहेंगे, वो तो बिल्कुल सेम रहेंगे बिकॉज माइटोसिस हुआ है, माइटोसिस तो फोटोकॉपी होता है, इक्वेशनल होता है। यहाँ भी माइटोसिस हुआ और गैमेट प्रोड्यूस हुए, ये हो गए हमारे मेल गैमेट जिसमें 46 क्रोमोसोम है, और ये हो गए हमारे फीमेल गैमेट, ये हो गए फीमेल गैमेट। अब क्या होगा, जब ये फीमेल गैमेट और ये मेल गैमेट 46 46 ये दोनों कंबाइन करेंगे, क्या बोला मैंने, 46, ये मेल गैमेट फीमेल गैमेट जब कंबाइन करेंगे तो क्या होगा, अब जो यहाँ पे इनके कंबाइन होने से जाइगोट बनेगा, अगर आप देख पाए तो उसके अंदर 92 क्रोमोसोम हो जाएंगे, क्योंकि 46 प्लस 46 इज 92। लेकिन ऐसा तो नहीं होता, आपके पेरेंट्स में भी कितने क्रोमोसोम है 46, आपके पेरेंट्स के पेरेंट्स में भी कितने क्रोमोसोम थे 46, आप में भी कितने क्रोमोसोम है 46, आपके जो बच्चे पैदा होंगे उनमें भी क्रोमोसोम रहेंगे 46। इसका ये मतलब है क्रोमोसोम का नंबर इस तरीके से नहीं बढ़ रहा है, दिस इज रॉन्ग। इसका ये मतलब है कि जर्म सेल्स में माइटोसिस नहीं हो रही है। तो फिर जर्म सेल में क्या हो रहा है, जर्म सेल में होती है meiosis. जर्म सेल के अंदर क्या होती है, meiosis. ये एक जर्म सेल है जो कि डिप्लॉइड है, इसलिए इसमें 46 क्रोमोसोम है। जब इसमें meiosis होगा तो meiosis क्या करता है, नंबर को आधा कर देता है। तो यहाँ पे जो नई सेल्स बनेंगी उसमें सिर्फ और सिर्फ 23 क्रोमोसोम होंगे। अब ये एक गैमेट है, सिमिलर यहाँ पे एक दूसरा फीमेल गैमेट आएगा, उसमें भी 23 क्रोमोसोम रहेंगे, और ये दोनों जब कंबाइन होंगे और इनको कंबाइन करके एक जो न्यू सेल बनेगा, जाइगोट बनेगा, तो जाइगोट में नंबर विल बी 46, 23 प्लस 23 इज 46।
तो आप ये देखो meiosis का सिग्निफिकेंस कितना ज़्यादा है। Meiosis जो जेनेटिक मटेरियल है उसके नंबर को, क्रोमोसोम के नंबर को स्टेबल रख रहा है ताकि वो जनरेशन टू जनरेशन बढ़े ना, उनका नंबर कांस्टेंट रहे। So this is the significance of meiosis. It involve two cycle. अगर आपको अभी जैसा मैंने बताया meiosis हमेशा दो साइकिल्स में होता है, meiosis one and meiosis two, but only a single cycle of DNA replication. अब देखो कोई ये ना सोचे कि साइकिल कुछ इस तरीके से होती, बिल्कुल कोई ऐसा नहीं सोचेगा कि ये हमारा एक सेल, इसको हटाते हैं, यहाँ बनाते हैं, ठीक है। ऐसे ही अभी तक हम समझ रहे थे Cell Cycle, तो ये पूरा क्या है, आई फेज है। तो आई फेज में ये क्या हो जाएगा, जी वन हो जाएगा, ये हो जाएगा एस और ये हो जाएगा जी टू, और फिर यहाँ पे होगा meiosis वन और फिर होगा meiosis टू, और यहाँ पे एक साइटोकाइनेसिस, और क्या होगा यहाँ पे साइटोकाइनेसिस। अब कि-, किसी को ये ना लगे कि एक बार पहले इंटरफेज हुआ, फिर एम वन हुआ, फिर से इंटरफेज हुआ, फिर एम वन हुआ, ऐसा कुछ भी नहीं होगा। ये जो आई फेज होता है वो सिर्फ एक ही बार होता है, ओनली फॉर वन टाइम, तो इसीलिए एस फेज भी सिर्फ एक ही बार होगा, मतलब पूरा जो आई फेज है it occur only for once. तो जो डीएनए का रेप्लिकेशन होता है किस फेज में होता है, एस फेज में होता है। तो वो कितनी बार होगा, अगर meiosis दो बार में हो रहा है, meiosis वन और टू के फॉर्म में हो रहा है, तो क्या डीएनए भी दो बार डुप्लीकेट होगा? नो, कभी भी नहीं होगा। डीएनए सिर्फ एक ही बार डुप्लीकेट होता है and that is in the S phase. तो अगर मैं पूरे meiosis को आपको डायग्रामेटिकली ड्रॉ करके दिखाऊं तो वो कुछ इस टाइप का रहता है, देखो, ठीक है। और बाकी ये हो गया हमारा जी वन फेज, ये हो गया हमारा एस फेज और ये हो गया हमारा जी टू फेज। अब उसके बाद क्या होगा, ये हो गया हमारा meiosis वन, ये हो गया हमारा meiosis टू और ये हो गया साइटोकाइनेसिस। क्या हो गया ये, साइटोकाइनेसिस। अब ये जो बीच का गैप बचा है इसको हम लोग बोलते हैं इंटरकाइनेसिस। क्या बोलते हैं इसको, इंटरकाइनेसिस। तो meiosis वन और meiosis टू के बीच का जो टाइम रहता है उसे हम बोलते हैं इंटरकाइनेसिस। कुछ इस तरीके से meiosis होता है। माइटोसिस में आपने सिर्फ क्या देखा था कि माइटोसिस एक ही बार में होता तो जी वन एस जी टू, फिर माइटोसिस हुआ, साइटोकाइनेसिस हुआ, फिर से जी वन आ गया। लेकिन meiosis में आप देखो तो जी one S S G two होगा, then meiosis one, then interkinesis, then meiosis two, cytokinesis and then again G one. इस तरीके से meiosis होता है। समझ में आया? तो आपको याद रखना है कि जो डिवीजन होने वाला है, न्यूक्लियस का डिवीजन, तीन चीजें ही होती हैं। सबसे पहली बात डीएनए का रेप्लिकेशन, दूसरा साइटोप्लाज्मिक ग्रोथ और तीसरा डिवीजन। तो डिवीजन यहाँ पे दो बार होगा, न्यूक्लियर का डिवीजन दो बार होगा, न्यूक्लियस का डिवीजन meiosis वन और meiosis टू में। लेकिन डीएनए का जो डुप्लीकेशन है, रेप्लिकेशन है, वो सिर्फ और सिर्फ एक बार होता है, that is in the S phase. Clear? बिल्कुल कंफ्यूजन नहीं रखना है। It involves pairing of homologous chromosome and recombination between them. अब meiosis में जो बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट और अलग बात है जो माइटोसिस में नहीं होती थी, वो ये होता है कि यहाँ पर होमोलोगस क्रोमोसोम्स के बीच में क्या होता है, एक प्रोसेस होती है जिसे हम बोलते हैं रिकॉम्बिनेशन। पेयरिंग होती है यहाँ पे होमोलोगस क्रोमोसोम्स के में और जेनेटिक मटेरियल एक्सचेंज होता है। अब इसका क्या मतलब है, हमारे पास टोटल 46 क्रोमोसोम है हमारी सेल में, कितने पेयर में है ये, 23 पेयर में है। तो मैं बोलूं ये मैंने जो ड्रॉ किया ये मेरा फर्स्ट वाला क्रोमोसोम का पेयर है, ये भी वन है ये भी वन है, तो ये दोनों क्या कहलाएंगे आपस में, the one one chromosome, the first pair together they are known as homologous chromosome. क्या बोलोगे आप इन्हें, होमोलोगस क्रोमोसोम। और ये सेकंड क्रोमोसोम है, ये भी सेकंड है, ये टू है, ये भी टू है। तो मैं अगर आपसे पूछ रही हूँ ये फर्स्ट और ये सेकंड, ये दोनों आपस में क्या होमोलोगस होंगे? No, they are non homologous. These two are homologous, these two are homologous together. But अगर हम ऐसे डिस्कस करें इसका वन, ये वन और ये टू, तो क्या ये होमोलोगस होंगे? नो। होमोलोगस क्रोमोसोम का सीधा मतलब ये होता है the chromosome in which the gene lie on the same loci और द लोकस। ठीक है, क्लियर हो गया। तो इसका सीधा सीधा मतलब ये होता है the homologous chromosomes are the chromosomes in which the genes arrangement of gene is on the same loci. ये इनको क्यों ऐसे बोल रहे हैं, बिकॉज अगर इसमें यहाँ पे जीन है तो इसमें भी यहीं पे जीन होगी, इसमें यहाँ है तो इसमें यहाँ पे जीन होगी। जीन का जो अरेंजमेंट होता है वो दोनों क्रोमोसोम में सिमिलर होता है। That is why they are homologous chromosome. Homologous chromosome का कंसेप्ट क्लियर हो गया आपको। अब meiosis में क्या होता है तो वो समझते हैं। Meiosis में ये होता है कि suppose this is home, this is chromosome number one and this is also chromosome number one. आप देख पा रहे हो कि मैंने यहाँ पे दोनों वन वन क्रोमोसोम को यहाँ पे बीच में कुछ पेयरिंग टाइप का करा दिया है। उनके बीच में पहली बात तो वो रिकम्बाइन हुए, वो पेयर अप हुए, साथ में आए, और अब इनके बीच में कुछ जेनेटिक मटेरियल एक्सचेंज होता है। This is known as recombination, this is known as process of recombination and और the pairing of homologous chromosome. And this occurs in mitosis और meiosis. Always remember, recombination and pairing of homologous chromosome occur only and only in meiosis. सिर्फ और सिर्फ किसमें होता है ये, meiosis में होता है। क्लियर हो गया आपको? तो meiosis के बारे में कुछ एकदम खास बातें आपको क्या याद रखना है। पहला, it is also known as reductional division. क्या बोलते हैं आप इसको? रिडक्शनल डिवीजन बोलते हो। दूसरी चीज, इसमें क्रोमोसोम का नंबर हाफ हो जाता है, इसलिए इसको रिडक्शनल डिवीजन बोलते हैं। इसमें होमोलोगस क्रोमोसोम्स की पेयरिंग होती है।
रिकॉम्बिनेशन होता है और जर्म सेल्स में हमेशा meiosis देखने को हमें मिलता है। Meiosis 1 begin after replication of parental chromosome to form identical sister chromatid at the S phase. तो meiosis 1 किसके बाद स्टार्ट होता है? जब पूरा आई फेज खत्म हो जाता है, पूरा डीएनए जो है वो हमारा रेप्लिकेट हो चुका होता है, उसके बाद स्टार्ट होता है हमारा meiosis 1। 4 haploid cells are formed at the end of meiosis 2। तो अगर मैं आपसे पूछूं कि एक कोई सेल है और इसमें माइटोसिस हुआ है तो यहाँ कितनी सेल्स बनेंगी, तो आप आंसर करेंगे मुझे 2। लेकिन यही अगर सेल है और इसमें अगर meiosis हुआ है, पूरा meiosis हुआ है, तो अब कितनी सेल्स बनेंगी, तो आंसर होगा 4। और अगर ये सेल यहाँ पे डिप्लॉइड है, diploid, two N is means diploid, तो अगर माइटोसिस हुआ है तो सेल विल बी डिप्लॉइड, लेकिन अगर meiosis हुआ है तो इट विल बी हैप्लॉइड। तो याद रखिए at the end of meiosis 2 and 1, मतलब meiosis पूरा खत्म होने के बाद हमें रिजल्टेंट जो मिलता है दैट इज 4 हैप्लॉइड सेल। हमें 4 haploid cells as a result हमें meiosis के रिजल्ट के एज के लिए हमें मिलती हैं। और अगर हम माइटोसिस की बात करें तो we got only 2 cell that are identical to the parent cell, लेकिन meiosis में we got 4 cells which are not identical to the parent cell, rather they are haploid in nature. समझ में आई बात? रिडक्शनल डिवीजन हो गया क्लियर। तो अब हम शुरू करते हैं meiosis और समझते हैं पहले meiosis 1। तो meiosis 1 को भी फर्दर 4 फेजेस में डिवाइड किया हुआ है, जैसे हमने किया था माइटोसिस को। ट्रिक क्या है? सेम ट्रिक, पी मैट। क्या ट्रिक है? पी मैट। तो पी मैट से P for prophase 1, M for metaphase 1। अगर हम meiosis 1 का डिस्कशन करें तो meiosis 1 के इवेंट्स क्या क्या हो जाएंगे? Prophase 1, metaphase 1, anaphase 1 and telophase 1। और अगर हम meiosis 2 का डिस्कशन कर रहे हैं तो उसके इवेंट्स क्या हो जाएंगे? Prophase 2, metaphase 2, anaphase 2 and telophase 2। आज की इस वीडियो में मैं सिर्फ और सिर्फ आपको meiosis 1 कवर करवाऊंगी, क्योंकि meiosis 1 is big big topic, थोड़ा समझने में भी डिफिकल्ट है। Meiosis 2 is very very easy topic, very very easy. अब क्यों है ये इजी? चलिए <coughs> सॉरी, क्यों है भाई ये very very easy topic? Because meiosis 2 is similar to mitosis, similar to mitosis. तो जिसने माइटोसिस पढ़ा है उसको meiosis 2 एक तरीके से देखा जाए तो पढ़ने की ज़रूरत ही नहीं पड़ती, because meiosis 2 is similar to mitosis. तो अब मैं अगर अगला क्वेश्चन पूछूं कि meiosis 1 रिडक्शनल डिवीजन होता है कि meiosis 2 रिडक्शनल डिवीजन होता है, तो आप मुझे आंसर करेंगे मैम meiosis वन रिडक्शनल डिवीजन होता है, और आपका आंसर करेक्ट होगा because meiosis two is similar to mitosis. मतलब यहाँ पे क्रोमोसोम के नंबर कभी हाफ नहीं हो रहे होंगे, यहाँ पे इक्वेशनल डिवीजन हो रहा है, क्रोमोसोम के नंबर हाफ meiosis वन में ही हो जाते हैं। तो रिडक्शनल डिवीजन कौन सा होता है? Meiosis वन। ठीक है, meiosis two is a part of meiosis but it is similar to, किसकी तरह ही होता है वो? बिल्कुल सेम सेम, बिल्कुल वो माइटोसिस की तरह ही होता है। और आज हम क्या पढ़ने वाले हैं? आज हम पढ़ने वाले हैं एवरीथिंग अबाउट meiosis वन। तो चलें शुरू करें। कोई दिक्कत अभी तक अगर कुछ भी कंफ्यूजन हो तो अपने डाउट्स को, अपनी कंफ्यूजन्स को कमेंट सेक्शन में मेंशन कर दो। ओके, क्लियर? चलिए अब meiosis वन की अगर हम बात करें तो it is a typically longer and more complex, ज़्यादा ड्यूरेशन का होता है एंड कॉम्प्लेक्स प्रोसीजर होती है। It include five phases based on chromosomal behaviour. अब अगर हम meiosis वन की बात कर रहे हैं तो meiosis वन में भी let's begin with prophase one. Meiosis one में भी let's begin with prophase one. तो ध्यान रखिए जो प्रोफेज वन होता है meiosis वन का prophase one, it is further divided into five events. रोना तो नहीं आ रहा ना किसी को कि मैम पहले तो meiosis को ही meiosis वन और टू में डिवाइड करा, ठीक है हमने सह लिया, फिर meiosis वन को फर्दर चार इवेंट्स में डिवाइड किया, prophase one, metaphase one, anaphase one, telophase one, हमने वो भी सह लिया। अब आपने फिर से प्रोफेज वन को भी पांच इवेंट में डिवाइड कर दिया, तो वो है leptotene, zygotene, pachytene, diplotene, diakinesis. अब हम नहीं सहेंगे, तो आपको सहना पड़ेगा क्योंकि आप स्टूडेंट हैं, आपको पढ़ना है। और ये हमने थोड़ी बनाया, ये तो ढूंढा है साइंटिस्ट लोगों ने, इतनी मेहनत कर करके, बायोलॉजिस्ट ने इतने सारी प्रोसेसेस करी, इतने एक्सपेरिमेंट्स करे, तब वो बेचारे ये ढूंढ पाए। तो आप पढ़ भी नहीं सकते हो, आपको ढूंढना तो नहीं पड़ रहा ना, कम से कम ढूंढ के दिया है तो पढ़ ही लेते हैं हम। तो बिल्कुल घबराना नहीं है, बड़े आराम से ये पांचों इवेंट्स याद हो जाते हैं। तो क्या याद रखना है कि meiosis वन का prophase one is divided into five events which are number one leptotene, secondly zygotene, third pachytene, fourth diplotene and lastly diakinesis. Lastly diakinesis. Clear? ठीक है, समझ में आई बात? तो चलो शुरू करते हैं। लेट्स बिगिन विद सबसे पहले लेप्टोटीन। पढ़ क्या रहे हैं हम? Meiosis वन, और meiosis वन में भी हम पढ़ रहे हैं प्रोफेज वन। प्रोफेज वन।
तो क्या होता है सबसे पहले प्रोफेज वन में, लिप्टोटीन में, in leptotene chromatin fibre become long slender chromosome, nucleus enlarge. सबसे पहले हम लेप्टोटीन की बात करें तो it is just initiation, cell अभी बिल्कुल शुरू कर रही है कि चलो डिवीजन वाले फेज में एंटर होते हैं। तो क्या होने लगेगा, जैसे ही सेल को डिवाइड करना होता है तो क्या होता है, सबसे पहली बात जो क्रोमैटिन फाइबर होते हैं, क्रोमैटिन फाइबर्स, आपको पता है कि सेल के अंदर न्यूक्लियस होता है और न्यूक्लियस के अंदर पूरा जो जेनेटिक मटेरियल रहता है वो किस फॉर्म में रहता है, नॉर्मली क्रोमैटिन फाइबर्स के फॉर्म में। लेकिन ड्यूरिंग लिप्टोटीन ये क्रोमैटिन फाइबर्स जो हैं ये कंडेंस होके बन जाएँगे क्रोमोसोम। क्या बन जाएँगे कंडेंस होके? कंडेंस होके ये बन जाएँगे क्रोमोसोम। तो सबसे पहली चीज जो लिप्टोटीन में आपको देखने को मिलेगी वो होगा कंडेंसेशन ऑफ क्रोमैटिन फाइबर्स। अगर ये क्रोमैटिन फाइबर्स हैं तो ये कंडेंस होके कैसे बन जाएँगे, ये ऐसे बन जाएँगे, ये क्रोमोसोम में कन्वर्ट हो जाएँगे। एंड न्यूक्लियस इनलार्जेस, जो न्यूक्लियस का साइज होता है वो इंक्रीज होने लगेगा और न्यूक्लियस हल्का सा बड़ा हो जाएगा। ठीक है, समझ में आ गई बात आपको? तो आपको लेप्टोटीन फेज क्लियर हो गया, लेप्टोटीन में आपको कोई भी डाउट नहीं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और अब हम देखते हैं जाइगोटीन। क्या होगा जाइगोटीन में भाई? जाइगोटीन में क्रोमोसोम बिकम मोर कंडेंस। तो कंडेंसेशन ऑफ क्रोमोसोम जो कि शुरू हुआ था लेप्टोटीन पे, वो जाइगोटीन पे आके कंप्लीट हो जाएगा। Similar chromosome start pairing together. अब हमने जो सीखा था कि meiosis में क्रोमोसोम में पेयरिंग होती है, तो भाई जब क्रोमोसोम बन गए, देखो कहानी क्या चल रही है, ये एक सेल है, सेल के अंदर का ये न्यूक्लियस है, न्यूक्लियस के अंदर ऐसे करके क्रोमोसोम बहुत सारे फॉर्म हो गए हैं, रैंडम है वो, अभी कहीं भी कहीं भी कोई भी कहीं पड़ा हुआ है। <clears throat> ऐसे करके टोटल 46 क्रोमोसोम सेल के अंदर न्यूक्लियस के अंदर बन गए। टोटल ऐसे कितने हैं, 46। अब सपोज ये वाला 1 है और ये वाला 1 है, लेकिन क्या ये पास पास है? नहीं, बहुत दूर है। ये 2 है, ये भी 2 है, लेकिन क्या ये पास पास है? नहीं, बहुत दूर है। तो अब जाइगोटीन में क्या होगा, जाइगोटीन में जो सिमिलर क्रोमोसोम है, जैसे 1 1, सब अपने अपने पार्टनर को, अपने पेयर वाले क्रोमोसोम को ढूंढ के उसके साथ पेयरिंग करेंगे, वो दोनों हाथ पकड़ के खड़े हो जाएँगे। Chromosome 1, chromosome 1, they will hold their hands together and they will stand. इतनी चीजें होंगी किसमें, जाइगोटीन के स्टार्टिंग में। ठीक है, तो देखो क्या लिखा है, similar chromosome start pairing together synapsis. तो जो क्रोमोसोम, सिमिलर क्रोमोसोम साथ में आके ऐसे करके पेयर फॉर्म कर लेते हैं, ये पेयर फॉर्म हो गया ना, ये देखो suppose this is chromosome 1 and 1 and, uh, 1 and 1 and these are chromosome टू एंड टू। तो ये जो आके पेयर में अरेंज हो जाते हैं, इसको आप बोलते हो साइनेप्सिस। क्या बोलते हो आप इसको? Synapsis. With the help of a complex structure called synaptonemal complex. तो आपको सिनेप्टोनीमल कॉम्प्लेक्स याद रखना है क्या होता है। मैं हमेशा सिनेप्टोनीमल कॉम्प्लेक्स कैसे समझाती हूँ, सुनो। अभी क्या था, अभी अगर हम बात करें लेप्टोटीन जब स्टार्ट हुआ, प्रोफेज वन का फर्स्ट इवेंट स्टार्ट हुआ, दैट इज लेप्टोटीन, तो पूरे धागे थे, ये मोह मोह के धागे मेरी उंगलियों में जा उलझे, तो धागे हैं तो उलझे हुए थे। अब लेप्टोटीन में धागे सुलझना स्टार्ट हुए, क्रोमैटिन मटेरियल सुलझना स्टार्ट हुआ और क्या बन गया, वो बन गया क्रोमोसोम, और लेप्टोटीन खत्म। अब आई बारी जाइगोटीन की। जाइगोटीन में अब जब सब क्रोमोसोम बन गए थे और हर किसी को अपने जैसा कोई दूसरा शख्स चाहिए था, हर कोई क्रोमोसोम अपना साथी ढूंढ रहा था, तो वन वाले को वन मिल गया, टू वाले को टू मिल गया, थ्री वाले को थ्री मिल गया, सबको अपने अपने साथी मिल गए। लेकिन भीड़ इतनी है, धक्का मुक्की इतनी मची हुई है कि अगर हाथ पकड़ के खड़े नहीं हुए तो हाथ छूट जाएगा, फिर से बिछड़ जाएँगे। तो क्रोमोसोम वन और वन, सपोज ये क्रोमोसोम वन है मेरा राइट लेफ्ट हैंड और मेरा राइट हैंड इज क्रोमोसोम वन, ये दोनों क्रोमोसोम वन है। अब इनको हमेशा साथ रहना है, इनको हमेशा साथ रहना है। उसके लिए इनको हमेशा साथ रखने के लिए इनकी पेयरिंग करवाना, हमेशा नहीं मतलब इनको पेयर करवाने के लिए वहां पर एक जो कॉम्प्लेक्स फॉर्म होता है between two homologous chromosome, that particular chromosome, uh, complex is known as synaptonemal complex. सीधी बात, जो दोनों क्रोमोसोम ने हाथ पकड़ा, हाथ पकड़ने से ये जो बॉन्ड बना, ये जो कॉम्प्लेक्स बना, ये जो स्ट्रक्चर बना, उनके हाथ पकड़ने के बाद, असली में क्रोमोसोम के हाथ नहीं है अगर कोई भी ये सोच रहा है तो, ठीक है, मैं सिर्फ समझाने के लिए ये सब बोल रही हूँ। ओके, हाँ, तो इन्होंने जो हाथ पकड़ा क्रोमोसोम ने, तो वो ही हाथ पकड़ना जो कॉम्प्लेक्स बना वो कहलाता है सिनेप्टोनीमल कॉम्प्लेक्स। क्या कहलाता है? Synaptonemal complex. The paired chromosome are called homologous chromosome. जो भी क्रोमोसोम आपस में पेयर हुए हैं उन्हें हम क्या बोलते हैं? Homologous chromosome. Each pair of chromosome is called bivalent. अब सुनो क्या क्या हमने इसमें टर्म सीखे। सबसे पहला हमने सीखा साइनेप्सिस। तो साइनेप्सिस क्या होता है? ये जो प्रोसेस होती है जिसमें दोनों क्रोमोसोम पास में आते हैं, जिस तरीके से वो जुड़ पा रहे हैं एक दूसरे से, तो किस कॉम्प्लेक्स के थ्रू जुड़ पा रहे हैं? थ्रू सिनेप्टोनीमल कॉम्प्लेक्स। अब सिनेप्टोनीमल कॉम्प्लेक्स बन गया, दोनों होमोलोगस क्रोमोसोम पेयर हो गए। अब आप इसको क्या बोलोगे? इस पूरे स्ट्रक्चर को सिनेप्टोनीमल कॉम्प्लेक्स बनने के बाद क्या बोलोगे? अब आप इसको बोलोगे बायवैलेंट। क्या बोलोगे आप इसको? Bivalent, because we have two chromosome. और या फिर आप इसको बोलोगे टेट्राड। क्या बोलोगे आप इसको? टेट्राड या फिर बायवैलेंट। बायवैलेंट हमेशा बोलते हैं on the number of chromosome, and tetrad या डायाड बोलते हैं on the number of, on the basis of number of chromatid.
तो यहाँ पे क्रोमैटिड कितने दिख रहे हैं? मुझे तो फोर दिख रहे हैं, one two three four, that is why tetrad. और बायवैलेंट क्यों बोल रहे हैं? बिकॉज यहाँ पे सेंट्रोमियर जो है वो दो ही हैं, दो ही हैं सेंट्रोमियर, तो इसीलिए दीज आर बायवैलेंट। तो क्रोमोसोम के जितने नंबर हैं उसके हिसाब से बायवैलेंट, ट्राइवैलेंट या टेट्रावैलेंट बोलते हैं, और क्रोमैटिड के नंबर जितने हैं उसके बेसिस पे हम लोग यहाँ पे इसको डायाड, टेट्राड या ट्रायाड बोलते हैं। ठीक है, समझ में आ गई बात। तो आफ्टर जाइगोटीन क्या क्या हो गया? जाइगोटीन जब शुरू हुआ तो सबसे पहले क्या हुआ? होमोलोगस क्रोमोसोम पास पास आए, साइनेप्सिस की प्रोसेस हुई, उनके पेयरिंग को क्या बोल रहे हो? साइनेप्सिस हुआ। किसके थ्रू हुआ? थ्रू सिनेप्टोनीमल कॉम्प्लेक्स हुआ और उनकी पेयरिंग हो गई। पेयरिंग होने के बाद में क्या हुआ? पेयरिंग होने के बाद अब जो हमें स्ट्रक्चर दिख रहा है, now it is known as bivalent और टेट्राड। तो आप ये बोल सकते हो आफ्टर जाइगोटीन हमें क्या मिल गया है? हमको मिल गया है बायवैलेंट और टेट्राड। क्या मिल गया है हमको? बायवैलेंट और टेट्राड। आगे देखते हैं pachytene, third event of prophase one. तो लेप्टोटीन हो गया, जाइगोटीन हो गया, अब बात करते हैं pachytene. Now what do you understand by pachytene? Pachytene में क्या होगा? कंपैरेटिवली लॉन्गर फेज, लंबा होता है पहले तो, ड्यूरेशन वाइज अगर आप देखो तो काफी लॉन्ग होता है। Bivalent chromosome split into similar chromatid, this stage is called tetrad. अब क्या हो रहा है भाई, बायवैलेंट क्रोमोसोम जो थे वो बिल्कुल सिमिलर क्रोमैटिड में है, फोर क्रोमैटिड्स के फॉर्म में है, तो इसलिए हम उसे टेट्राड्स भी बोलते हैं। मैंने आपको ये चीज़ पहले ही बता दी। Appearance of recombination nodules at which crossing over occur. अब मैं बोल रही हूँ ये बना हुआ है synaptonemal complex between two chromosome, between two homologous chromosome. अब इनको पेयरिंग होना है, सीधी बात है, इनमें पेयरिंग होना है, रिकॉम्बिनेशन होना है, जेनेटिक मटेरियल एक्सचेंज होना है। अब पूरा क्रोमोसोम जुड़ा है तो कहीं पे भी कुछ भी हो जाए, नो, जो प्रोसेस ऑफ रिकॉम्बिनेशन है वो व-, उसी पॉइंट पे होगी जहाँ पर अपीयर होंगी रिकॉम्बिनेशन नोड्यूल्स। अगर यहाँ पे इस पॉइंट पे रिकॉम्बिनेशन नोड्यूल्स अपीयर हुई हैं तो ये दोनों आर्म्स रिकम्बाइन करेंगे। सपोज अगर यहाँ पे रिकॉम्बिनेशन नोड्यूल्स अपीयर हुई होती तो ऊपर वाला, ऊपर वाला जो आर्म है वो कंबाइन करता। तो रिकॉम्बिनेशन में वही आर्म पार्टिसिपेट, वही आर्म पार्टिसिपेट करता है जिसमें क्या अपीयर होती हैं, recombination nodules. It leads to recombination of genetic material on the homologous chromosome. तो पैकेटीन में देखो प्रॉपरली क्या हो रहा है, सबसे पहले रिकॉम्बिनेशन नोड्यूल्स अपीयर होंगी। जैसे ही रिकॉम्बिनेशन नोड्यूल्स अपीयर होंगी तो क्या होगा, देखते हैं क्या होगा।
ये देखिए आप, आपको दिख रहा है यहाँ पे मैंने कुछ तो भी एक क्रॉसिंग ओवर बनाया है। यहाँ पे ये वाला arm of this chromosome and this arm of this chromosome, इनके बीच में आप देख पा रहे हो तो कुछ जेनेटिक मटेरियल एक्सचेंज हो रहा है। This process is known as recombination and crossing over. Recombination मतलब they are combined together, they are combining together and sharing genetic material and which is known as crossing over. तो यहाँ पर पैकेटीन में क्या देखने को मिल रहा है आपको? Appearance of recombination nodules which crossing over, at which crossing over occurs. Crossing over occurs का क्या मतलब है? क्रॉसिंग ओवर का क्या मतलब है? जेनेटिक मटेरियल एक्सचेंज होगा। It leads to recombination of genetic material on the homologous chromosome, जिसके कारण क्या होगा? रिकॉम्बिनेशन ऑफ जेनेटिक मटेरियल। अब आप सोचो ना, जेनेटिक मटेरियल एक्सचेंज हुआ, क्रॉसिंग ओवर हुई, इसका इसके पास गया, इसका इसके पास गया, कुछ भी एक्सचेंजेस हुए, तो आपको new combination of genetic material देखने को मिलेगा ना। इसके पास सारी रेड कलर की जीन थी, इसके पास सारी ग्रीन कलर की जीन थी, लेकिन अभी जो ये क्रॉसिंग ओवर यहाँ पे हुई उसके कारण कुछ रेड यहाँ पे चला गया, कुछ ग्रीन वहां पे चला गया, तो आपको कुछ नया कॉम्बो देखने को मिलेगा ना। तो बस क्रॉसिंग ओवर के बाद हमें रिकॉम्बिनेशन देखने को मिलता है of genetic material on the homologous chromosome. Recombination is completed by the end of pachytene. तो पैकेटीन के खत्म होते होते ये रिकॉम्बिनेशन की प्रोसेस भी कंप्लीट हो जाती है, टोटली कंप्लीट हो जाती है। रिवाइज करते हैं, लेप्टोटीन में क्या हुआ? सिर्फ और सिर्फ आपने देखा क्रोमैटिड धागे थे, वो क्रोमोसोम में बना, वो क्रोमोसोम में कंडेंस होना स्टार्ट हुए। जाइगोटीन में क्या हुआ? जाइगोटीन में क्या हुआ? सबसे पहली चीज तो होमोलोगस क्रोमोसोम की पेयरिंग हुई, सिनेप्टोनीमल कॉम्प्लेक्स बना और जो क्रोमोसोम थे वो बायवैलेंट्स के फॉर्म में अरेंज हो गए। पैकेटीन में क्या हुआ? रिकॉम्बिनेशन नोड्यूल्स अपीयर हुए और रिकॉम्बिनेशन की साइड पर क्रॉसिंग ओवर हुआ और रिकॉम्बिनेशन ऑफ जेनेटिक मटेरियल हमें देखने को मिला। तो मतलब रिकॉम्बिनेशन एंड क्रॉसिंग ओवर की प्रोसेस हुई in the pachytene. Now let's move to diplotene. अब diplotene is the next event of prophase 1. तो क्या होगा डिप्लोटीन में? Dissolution of synaptonemal complex. ये सिनेप्टोनीमल कॉम्प्लेक्स ने किया क्या था? ये सिनेप्टोनीमल कॉम्प्लेक्स ने ये काम किया था कि जो दो क्रोमोसोम्स थे उनको ऐसे हाथ पकड़ के बिठा दिया था, उनको ऐसे बिल्कुल उनकी फ्रेंडशिप करा दी थी ना कि वो अलग-अलग ना हो पाए। लेकिन अब डिप्लोटीन में आके ये सिनेप्टोनीमल कॉम्प्लेक्स ब्रेक हो गया, टूट गया। तो अब जब सिनेप्टोनीमल कॉम्प्लेक्स अगर ब्रेक हो गया तो ये जो दो क्रोमोसोम है ये हाथ पकड़ के बैठे हुए थे, तो क्या ये साथ में रह पाएंगे? नो, ये साथ में नहीं रह पाएंगे। अब इनको एक दूसरे का हाथ छोड़ना पड़ेगा। लेकिन आपको ये भी तो पता है इसमें तो क्रॉसिंग ओवर भी हो चुकी है।
तो पूरा हाथ छूट जाएगा except at the site of crossing over. क्या बोला मैंने? पूरा हाथ छूट जाएगा, लेकिन जहां पर क्रॉसिंग ओवर हुआ है उस जगह पर हाथ नहीं छूटेगा। तो डिसोल्यूशन ऑफ सिनेप्टोनीमल कॉम्प्लेक्स पहली चीज होती है डिप्लोटीन में। The recombined homologous chromosome of the bivalent separate from each other, दोनों पूरी तरीके से अलग अलग हो जाएंगे except, except at the site of crossover. जहां पर ये क्रॉसिंग ओवर हुई है वहां पर सिर्फ सेपरेट नहीं होंगे क्रोमोसोम्स, बाकी पूरी तरीके से सेपरेट आउट हो जाएंगे। अब आप देखो कि यहाँ पे सेपरेट ना होने के कारण यहाँ पे एक एक्स शेप का स्ट्रक्चर बन गया नीचे, बना कि नहीं बना? The is X shape structure are called chiasmata. ये यहाँ पे जो एक्स शेप के स्ट्रक्चर बने हैं इसको हम लोग बोलते हैं चाइज्मेटा। क्या बोलते हैं इसको हम लोग? चाइज्मेटा। तो क्या हुआ भाई बताइए जल्दी से, है ना? डिसोल्यूशन हुआ सिनेप्टोनीमल कॉम्प्लेक्स का, पूरे दोनों क्रोमोसोम जो थे अभी बायवैलेंट बन के बैठे थे, साथ में हाथ पकड़ के बैठे थे, बायवैलेंट बन गए थे, अब वो सेपरेट आउट हो गए, पूरी तरीके से अलग हो गए, लेकिन एक साइड पर जुड़े रहे, that was the site of cross over. जहां पे क्रॉसिंग ओवर हुई है, रिकॉम्बिनेशन बने हैं, वहां पे वो जुड़े हुए रह गए। अब ये जुड़े रहने के कारण यहाँ पे एक एक्स शेप का स्ट्रक्चर हमें दिखता है जिसको हम लोग बोलते हैं चाइज्मेटा। क्या बोलते हैं जिसे हम लोग? Chiasmata. In oocytes of some vertebrates diplotene last for months और ईयर्स। अगर हम ह्यूमन, अ, फीमेल की बात करते हैं, अगर हम फीमेल्स की बात करते हैं तो फीमेल्स के जो एग्स होते हैं ना, एग्स ओवम जो होते हैं, वो ओवम कई सालों तक डिप्लोटीन की ही स्टेज में अरेस्टेड रहते हैं। फीमेल जब पैदा होती है तो इसके ओवम जो रहते हैं oocytes, उसमें meiosis वन शुरू होता है, प्रोफेज वन शुरू होता है, लिप्टोटीन होता है, जाइगोटीन होता है, पैकेटीन होता है और डिप्लोटीन जैसी होता है, बस वहां पे डिवीजन रुक जाता है। अब ये डिवीजन कब तक रुका रहता है? जब तक वो फीमेल अगेन थर्टीन टू फोर्टीन इयर्स की नहीं होती, मतलब प्यूबर्टी की एज में नहीं आती। अब जब वो थर्टीन फोर्टीन इयर्स की एज में आती है तब ये डिप्लोटीन वहां से फिर से ब्रेक हो गए, आगे कंटिन्यू होता है और आगे की प्रोसेसेस होती हैं। समझ में आई बात? तो डिप्लोटीन जो है वो कई ईयर्स तक एक्सटेंड हो जाने वाला एक इवेंट है। Clear? Now next event is diakinesis. तो डाइकाइनेसिस में क्या होगा? टर्मिनलाइजेशन ऑफ चाइज्मेटा। यहाँ पे जो एक्स शेप का स्ट्रक्चर बना था, ये जो एक्स शेप का स्ट्रक्चर था जिसे आप चाइज्मेटा बोल रहे थे, ये चाइज्मेटा भी डाइकाइनेसिस के वाले फेज में आके खत्म हो जाएगा। डाइकाइनेसिस हुई और ये चाइज्मेटा भी खत्म हो गया। अब जब ये एक्स शेप का स्ट्रक्चर भी खत्म हो गया तो आपको असली में क्रोमोसोम कुछ ऐसे दिखेंगे। मैं आपको बना के दिखा देती हूँ।
समझ पा रहे हैं आप? इसका थोड़ा सेगमेंट इसमें और इसका थोड़ा सेगमेंट इसमें। और अब चाइस्मेटा जो एक्स शेप का स्ट्रक्चर था वो भी खत्म हो चुका है। Chromosomes are fully condensed, chromosome पूरी तरीके से कंडेंस्ड हो चुके हैं, प्रॉपर क्रोमोसोम बन चुके हैं। The meiotic spindle fibre originate from the poles to prepare the homologous chromosome for separation. अब क्या हो रहा है भाई, डाइकाइनेसिस में जो सेंट्रियोल होता है, सेल के अंदर सेंट्रियोल एक सेल ऑर्गेनल होता है, उससे फाइबर लाइक स्ट्रक्चर निकलते हैं जिन्हें हम बोलते हैं स्पिंडल फाइबर। तो फाइबर लाइक स्ट्रक्चर सेंट्रियोल्स में अपीयर हो जाते हैं, स्टार्ट हो जाते हैं वहां से निकलना। And nucleolus and nuclear envelope disappear, और साथ ही साथ में जो न्यूक्लियोलस और न्यूक्लियर एनवेलप है, न्यूक्लियस की जो मेम्ब्रेन है वो भी गायब हो जाती है, धीरे धीरे करके खत्म होने लगती है। तो प्रोफेज वन को एक बार फिर से हम रिवाइज करेंगे जल्दी से, है ना। चलिए रिवाइज करते हैं। ओके, तो सबसे पहले हमने क्या देखा था? सबसे पहले हमने देखा था लेप्टोटीन, जिसमें क्या हुआ था, कंडेंसेशन ऑफ क्रोमोसोम। फिर हमने देखा जाइगोटीन, जिसमें सिनेप्टोनीमल कॉम्प्लेक्स बना, दोनों क्रोमो, जो क्रोमोसोम थे वो पास पास में आए, और हमने क्या देखा, बाइवेलेंट फॉर्म हुए। देन फिर हुआ पैकेटीन, तो पैकेटीन में क्रॉसिंग ओवर हुआ, रिकॉम्बिनेशन हुआ, है ना, रिकॉम्बिनेशन नोड्यूल्स अपीयर हुए। देन आपने देखा डिप्लोटीन, जिसमें सिनेप्टोनीमल कॉम्प्लेक्स का ब्रेकडाउन हुआ और चाइज्मेटा का फॉर्मेशन हुआ। लास्टली आपने देखा डाइकाइनेसिस, जिसमें चाइज्मेटा का भी ब्रेकडाउन हुआ, टर्मिनलाइजेशन हुआ और फाइनली क्रॉसिंग ओवर की प्रोसेस कंप्लीट हुई। और यहाँ पे खत्म होता है प्रोफेज वन। तो प्रोफेज वन को आपने डिवाइड किया हुआ है इनटू फाइव फेसेस, जिसको आप याद रख लो L Z P D. L G P D से आप याद रख लो, एक क्लास में डीड, आप एल जी पी डी याद रख लो अगर आप याद रख पा रहे हो। Leptotene, zygotene, pachytene, diplotene and diakinesis. तो these are the five events that happen, that occur in prophase one. पढ़ क्या रहे हैं हम? हम पढ़ रहे हैं meiosis वन। तो अब अगर प्रोफेज वन कंप्लीट हो गया है तो let's move to metaphase one. अब मेटाफेज वन में क्या होगा? मेटाफेज वन में spindle formation is completed. Metaphase one में ये होगा, आप डायग्राम से समझिए, यहाँ पे क्रोमोसोम बन चुके हैं, आपको दिख रहे हैं क्रोमोसोम वन। मेटाफेज वन में कुछ भी नहीं होगा। मेटाफेज वन में these chromosome will align in the centre, equator of the cell. ये सारे क्रोमोसोम, जितने भी क्रोमोसोम बने थे डबल क्रोमैटिड वाले, होमोलोगस क्रोमोसोम क्रॉसिंग ओवर सब कुछ हो गया। अब ये सारे क्रोमोसोम यहाँ सेंटर में अलाइन हो जाएंगे, अलाइन हो जाएंगे सेंटर में, और जो वहां से क्रोमैटिड फाइबर्स निकले हैं, जो spindle fibre, sorry spindle fibres जो निकले हैं ऊपर सेंट्रियोल से, ये सेंट्रियोल से निकलने वाले स्पिंडल फाइबर्स यहाँ पे आके इन क्रोमोसोम पे अटैच हो जाएंगे।
तो क्या होगा मेटाफेज वन में? स्पिंडल फॉर्मेशन कंप्लीट हो जाएगी, chromosome align at the equatorial plate centre, equator में अरेंज हो जाएंगे सारे chromosome. The microtubules from the spindle attach to the pair of homologous, यहाँ पे क्रोमोसोम लिखा हुआ है, आपको दिख नहीं रहा है, ठीक है, क्या हो जाएगा chromosome. The microtubules from the spindle attach to the pair of homologous chromosome. तो स्पिंडल फाइबर्स निकले और होमोलोगस क्रोमोसोम पे आके अटैच हो गए। तो कुछ भी नहीं है, सिंपल मेटाफेज वन में आप इतना याद रखिए कि सारे क्रोमोसोम्स जो कंडेंस हो चुके हैं वो मेटाफेज वन में एक सेंटर इक्वेटर पे आके अरेंज हो जा रहे हैं, जिसको हम लोग इक्वेटोरियल प्लेट या इक्वेटोरियल लाइन बोलते हैं। And this is everything about metaphase one. तो और फिर अब अगला फेज आएगा एनाफेज वन। एनाफेज वन में द होमोलोगस क्रोमोसोम सेपरेट। अब क्रोमोसोम सेपरेट आउट होंगे, ये सारे क्रोमोसोम अरेंज हो गए थे। Suppose this is chromosome one, this is also one, this is two, this is two, ऐसे करके पूरे यहाँ तक ट्वेंटी थ्री क्रोमोसोम अरेंज रहेंगे सेंटर पे, यहाँ पे भी नीचे भी ट्वेंटी थ्री क्रोमोसोम अरेंज होंगे। अब क्या होगा, वन वाला क्रोमोसोम एक ऊपर चला जाएगा और एक नीचे चला जाएगा इन एनाफेज वन। देखो जा रहा है कि नहीं जा रहा है, टू वाला क्रोमोसोम भी एक ऊपर चला जाएगा एक नीचे चला जाएगा। तो इस तरीके से आप देखो थ्री वाला भी ऊपर नीचे, तो टोटल कितने क्रोमोसोम ऊपर चले जाएंगे, टोटल ट्वेंटी थ्री क्रोमोसोम ऊपर चले जाएंगे एंड ट्वेंटी थ्री क्रोमोसोम नीचे आ जाएंगे। देख पा रहे हो आप, फोर्टी सिक्स क्रोमोसोम थे, फोर्टी सिक्स क्रोमोसोम सेंटर में आके अरेंज हुए और सेंटर में आके अरेंज होने के बाद अभी मैंने ये नहीं बोला है कि क्रोमैटिड सेपरेट हुए हैं, अभी सिर्फ होमोलोगस क्रोमोसोम्स सेपरेट हो रहे हैं। क्रोमोसोम तो एक क्रोमोसोम ऊपर एक क्रोमोसोम नीचे। तो एनाफेज में क्या होता है, होमोलोगस क्रोमोसोम सेपरेट हो जाते हैं while sister chromatid remain associated at their centromeres. अभी ये जो सिस्टर क्रोमैटिड है, ये जो क्रोमोसोम है, मैं इसको यहाँ ड्रॉ कर रही हूँ तो इसका स्ट्रक्चर कुछ ऐसा है, ठीक है। तो ये क्रोमोसोम कुछ ऐसे हैं, तो ये ऊपर चला जाएगा और ये वाला नीचे आ जाएगा। अभी सिर्फ क्रोमोसोम अलग-अलग हो रहे हैं, क्रोमैटिड सेपरेट नहीं हो रहे। इस बात का क्या मतलब है, क्रोमोसोम सेपरेट हो रहे हैं लेकिन क्रोमैटिड सेपरेट नहीं हो रहे। इसका ये मतलब है कि यहाँ पे मैंने ये दो क्रोमोसोम ड्रॉ करे हैं, ये दोनों अलग-अलग हो जाएंगे। इसका ये मतलब होता है क्रोमोसोम का सेपरेट होना। और मैं अगर बोलूँ क्रोमैटिड सेपरेट हो रहे हैं तो उसका ये सेंस होता है क्रोमैटिड सेपरेट होने का कि जैसे सपोज ये वाला क्रोमोसोम है, इसका एक क्रोमैटिड ये है और एक क्रोमैटिड ये है, दिस इज वन क्रोमोसोम। लेकिन अब इसमें क्या हुआ है, आप देखो, आप देखो तो इसका सेंट्रोमियर, इसके हर दोनों क्रोमैटिड ही अलग-अलग हो गए। तो यहाँ पे ये नहीं हो रहा है हमारे एनाफेज वन में। एनाफेज वन में क्रोमोसोम सेपरेट हो जा रहे हैं, होमोलोगस क्रोमोसोम सेपरेट होके अलग-अलग हो जा रहे हैं। तो नेक्स्ट इवेंट देख लेते हैं। नेक्स्ट इवेंट होगा टीलोफेज वन। टीलोफेज वन में आप ये देखो, ये जो अलग हो गए थे ट्वेंटी थ्री ऊपर और 23 क्रोमोसोम नीचे। अब वापस से टीलोफेज वन आएगा तो टीलोफेज वन में क्या क्या होगा, nuclear membrane and nucleolus reappear. तो जो प्रोफेज वन में ये न्यूक्लियस और न्यूक्लियर मेम्ब्रेन सब हटे थे, टीलोफेज वन में वो वापस से रीअपियर हो जाएँगे and two haploid daughter nuclei are formed, this is called dyad. और अब आप देखो ये न्यूक्लियर मेम्ब्रेन ये इस तरीके से सेपरेट हुए और यहाँ पे ऐसे करके यहाँ पे न्यूक्लियर मेम्ब्रेन फॉर्म होने लगेगी और ये न्यूक्लियर मेम्ब्रेन जब फॉर्म हो गई तो ये दो अलग-अलग न्यूक्लियस बन गए। This is nucleus number one, this is nucleus number two. तो दो न्यूक्लियस हमें देखने को मिलते हैं, इसीलिए इसको बोला जाता है डायाड। क्या बोला जाता है? डायाड। अब टीलोफेज वन भी कंप्लीट हो गया, न्यूक्लियर और न्यूक्लियर मेम्ब्रेन भी एक अपीयर हो गई। अब इसके बाद में होगा साइटोकाइनेसिस। क्या होगा? साइटोकाइनेसिस। तो ये जो सेल है ये पूरी यहाँ से इस तरीके से डिवाइड हो जाएगी, साइटोकाइनेसिस होगा, यहाँ से पूरी सेल डिवाइड हो जाएगी इस तरीके से और दो नई सेल्स हमें अल्टीमेटली बन जाएँगी, दो नई सेल्स हमें मिल जाएँगी। और ये दोनों ही सेल्स कैसी होंगी? They will be haploid. किस टाइप की सेल्स होंगी? हैप्लॉइड। तो रिडक्शनल डिवीजन हो गया ना, हैप्लॉइड सेल्स बन गई। That is it. After a short interphase it is followed by meiosis two. अब वहाँ पे एक छोटा सा इंटरफेज आता है, बीच में छोटा सा एक फेज आता है। This short stage between the two meiotic division is called interkinesis. अभी हमने पूरा meiosis वन फिनिश किया, meiosis वन हुआ, prophase one, metaphase one, anaphase one, telophase one and cytokinesis. Cytokinesis के बाद शुरू होगा meiosis टू। तो meiosis वन और meiosis टू में एक बहुत ही छोटे से ड्यूरेशन का गैप मिलता है, उस गैप को हम लोग बोलते हैं इंटरकाइनेसिस। तो आपको याद रखना है interkinesis is the break या is the short duration of time period between meiosis one and meiosis two. ये बात आपको बिल्कुल भी नहीं भूलनी है, याद रखना है। DNA replication does not occur in this phase. तो इंटरकाइनेसिस कुछ नहीं है, बहुत ही शॉर्ट ड्यूरेशन का एक छोटा सा फेज है जिसमें कुछ भी खास नहीं होता, बस it is a gap period between meiosis one and meiosis two. और meiosis वन कैसा डिवीजन होता है? तो meiosis वन होता है रिडक्शनल डिवीजन, बिकॉज कहाँ हमने 46 वाली एक जर्म सेल, हमने एक डिप्लॉयड जर्म सेल से स्टार्ट किया था अपना डिवीजन, डिप्लॉयड जर्म सेल, मतलब उसके अंदर टोटल 46 क्रोमोसोम थे, और अब हमको meiosis वन होने के बाद दो नई सेल मिली जिसमें इसमें भी 23 क्रोमोसोम है और इसमें भी 23 क्रोमोसोम है, मतलब कि प्लॉइडी हाफ होके हमको न्यू सेल्स ऑब्टेन हुई। समझ आया आपको? कोई भी doubt? So that is it. अगर कोई भी डाउट नहीं है तो बहुत अच्छी बात है, और अगर डाउट है तो डाउट्स को कमेंट सेक्शन में पूछ लो। अब जो इसके बाद वाला वीडियो होगा उसमें मैं आपको पढ़ाऊंगी meiosis two. Okay, so that is it for today. अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को जल्दी से कर दो लाइक और Step Up Academy को कर लो subscribe. Thank you and keep watching.